Hello everyone, welcome back again हम सबके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Easy Ayurveda with Vicky. आज का टॉपिक है कृमि रोग। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कृमि रोग से कम देखा गया है 20 मार्क्स का क्वेश्चन आते हुए, बट यहाँ से 10 मार्क्स का क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। तो आज हम कृमि रोग के बारे में पढ़ने वाले हैं। आज हम सबसे पहले कृमि रोग की व्याधि परिचय देखेंगे, उसके बाद निरुक्ति देखेंगे, उसके बाद भेद जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भेद हम एक simple mnemonic के जरिए देखने वाले हैं, उसके बाद निदान, फिर संप्राप्ति, उसके बाद लक्षण और स्वरूप, और लास्ट में चिकित्सा। और चिकित्सा किसने करनी है? आपने। आपने का मतलब है आपने तो करनी ही है, आप सब डॉक्टर बनने वाले हैं, लेकिन आपने इसकी एक mnemonic भी है। अ से बन जाता है आपका अपकर्षण, पी से बन जाता है हमारा प्रकृति विघात, और न से बन जाता है हमारा निदान परिवर्जन। तो चिकित्सा आप कैसे याद करेंगे, चिकित्सा किसने करनी है? आपने। तो ये हम लास्ट में देखेंगे। तो आइए अब हम व्याधि परिचय से स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन मुझसे इंस्टा पे भी पूछ सकते हैं, मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। व्याधि परिचय। कृमि रोग के बारे में अथर्ववेद में भी वर्णन मिलता है। ऋग्वेद में कृमि द्वारा गर्भ को नष्ट करने की बात कही गई है। जैसे कि हम सभी को पता है हमारे चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इसमें से जो ऋग्वेद और अथर्ववेद है, इन दोनों में Ayurveda विषय का ज्ञान हमें प्रचुर मात्रा में मिलता है और कृमि का ज्ञान भी हमें इन्हीं दो वेद में प्रचुर मात्रा में मिलता है। समस्त आयुर्वेदीय ग्रंथों में कृमि रोग का सविस्तार वर्णन मिलता है। जितने भी Ayurveda के ग्रंथ हैं मैक्सिमम में हमें कृमि रोग का विस्तार वर्णन हमें देखने के लिए मिलता है। मुख्यतः कृमि के दो भेद वर्णित हैं इन जर्नल, ठीक है। तो इन जर्नल जो कृमि के दो भेद माने गए हैं, बाह्य कृमि और आभ्यंतर कृमि। इसके और भी वर्गीकरण हम ले सकते हैं, वो हम आगे देखेंगे, लेकिन इन जर्नल में आपको याद रखना है कि मुख्यतः कृमि के दो भेद वर्णित हैं, बाह्य कृमि और आभ्यंतर कृमि। जन्मोत्तर कालज 20 प्रकार की कृमियां होती है। तो ये नंबरिंग आपको याद रखनी है कि कुल कृमियों की संख्या 20, ठीक है। एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो कृमियों की कितनी संख्या? 20 प्रकार की कृमियां हमें देखने के लिए मिलती है। तो ये था हमारा व्याधि परिचय। अब हम चलते हैं निरुक्ति की ओर। कृमि क्रिव्य मेघ इति, ये निरुक्ति बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक ही निरुक्ति इसकी कही गई है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आप सभी को याद रखनी है कि कृमि क्रिव्य मेघ इति, अर्थात जो मांस के प्रति स्नेहन रखता हो उसे कृमि कहा जाता है। तो ये इसकी निरुक्ति है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद करनी होती है। अब हम चलते हैं कृमि के भेद की ओर। भेद बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ये याद रखने होते हैं, ध्यान से सुनिएगा।
कृमि के दो भेद बोले गए हैं, एक सहज और अविकारिक, और दूसरा बोला गया है हमारा जन्मोत्तर कालज और विकारिक। तो जो सहज मतलब ये होता है हमारा अविकारिक, कोई विकार उत्पन्न नहीं करता, लेकिन जन्मोत्तर कालज मीन्स जो जन्म के बाद हमें मिलता है और यही हमें विकारिक मतलब यही विकार उत्पन्न करता है। और जन्मोत्तर कालज भी दो प्रकार के कहे गए हैं, बाह्य और आभ्यंतर। बाह्य कौन-कौन से होते हैं? सिर्फ दो होते हैं, कैसे? यूका और पिपलिका। यूका और पिपलिका आप कैसे याद करेंगे? देखिए बाह्य का मतलब बाहर, तो बाहर ज़्यादा कौन लोग काम करते हैं? यूपी स्टेट, ठीक है, जो यूपी के लोग हैं वो ज़्यादा हार्ड वर्क और फील्ड वर्क ज़्यादा करते हैं, बाहर ज़्यादा काम करते हैं। तो आप उस mnemonic से याद रख सकते हैं कि बाह्य मतलब बाहर, और बाहर कौन लोग ज़्यादा काम करते हैं? यूपी के लोग। तो यू से बन जाता है हमारा यू का और पी से बन जाता है हमारा पिपलिका। उसके बाद हम चलते हैं आभ्यंतर में। आभ्यंतर तीन कहे गए हैं, पुरीषज, कफज और रक्तज। तो इनकी संख्या हम आगे देखेंगे क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट आचार्यों ने इनकी अलग-अलग संख्या बताई गई है, तो वो हम आगे देखने वाले हैं। तो फिर से मैं बता देता हूँ, कृमि हमें दो प्रकार की होती है, कौन-कौन सी? सहज और अविकारिक, और जो दूसरी बोली गई है जन्मोत्तर कालज और विकारिक, जो विकार उत्पन्न करती है। और जन्मोत्तर कालज भी हमारी दो बोली गई है, कौन-कौन सी? बाह्य और आभ्यंतर। बाह्य आप कैसे याद करेंगे? बाह्य कृमि की संख्या कितनी होती है? दो। कैसे याद करेंगे कि बाहर मतलब बाहर, तो बाहर ज़्यादा कौन लोग काम करते हैं? यूपी के लोग, ठीक है, वो हार्डवर्क ज़्यादा करते हैं, फील्ड वर्क ज़्यादा करते हैं, तो उससे आप याद रखेंगे यूपी, ठीक है। तो यू से बन जाता है हमारा यू का और पी से बन जाता है हमारा पिपलिका। उसके बाद आभ्यंतर हमारे तीन होते हैं, ठीक है, तो इनकी संख्या हम आगे देखने वाले हैं। पुरीषज की कितनी होती है, कफज की कितनी होती है, रक्तज की कितनी होती है। आपको ये फ्लो डायग्राम याद रखना है। ये बात जो मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये बात आपकी हेल्प करेगी, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड ईयर में हो, 3rd year में हो या आप final year student हो। हमेशा we have to give priority to Acharya Sushruta first, after that Ashtanga Hridaya और Vagbhata, and after that at last we have to give priority to Acharya Charak. हमेशा चाहे कुछ भी हम वर्गीकरण लिखेंगे, चाहे पर्याय लिखेंगे, चाहे भेद लिखेंगे, कुछ भी किसी के भी मतानुसार लिखेंगे, तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे हम आचार्य सुश्रुत मतानुसार लिखेंगे, दूसरे नंबर पे अष्टांग हृदय या वाग्भट मतानुसार लिखेंगे और एट लास्ट हम लिखेंगे आचार्य चरक मतानुसार। तो ये सीक्वेंस हमें फॉलो करनी है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सीक्वेंस है। अगर आप इस सीक्वेंस से चलेंगे तो आप कभी किसी के भी भेद, पर्याय, वर्गीकरण कुछ भी लिखने में कभी भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। तो सबसे पहले we have to give priority to Acharya Sushruta first, then Ashtanga Hridaya और Vagbhata, and after that Charak, ठीक है। तो ये सिर्फ यूजी लेवल के लिए है, पीजी लेवल के थोड़े से यहाँ पर चेंजेस हो जाते हैं, वो जब मैं वीडियो आपके लिए वो वाली बनाऊंगा तब मैं आपको वहाँ पर और भी ज़्यादा क्लियर कर दूंगा। यूजी लेवल के लिए इतना आपके लिए इनफ है। तो आइए देखते हैं।
सबसे पहले आज हम देखेंगे कृमियों का वर्गीकरण, वही बाह्य आभ्यंतर कृमि, ठीक है। आप सभी को पता है बाह्य के तीन होते हैं, बाह्य एक होता है, बाह्य के कोई भी वर्गीकरण नहीं होते, आभ्यंतर के तीन होते हैं, पुरीषज, कफज और रक्तज, ठीक है। तो कैसे याद करेंगे कि पुरुष में कफ और रक्त, ठीक है। तो ये सीक्वेंस आपको याद करनी होती है। उसके बाद हम उसी सीक्वेंस से चलेंगे, आचार्य सुश्रुत ने क्या बोला, फिर अष्टांग हृदय ने और आफ्टर दैट चरक, ठीक है। तो सुश्रुत ने क्या बोला, सुश्रुत ने बोला कि बाह्य कृमि नहीं होती है, बाह्य कृमि के भेद उन्होंने नहीं बताए, आभ्यंतर कृमि बोली गई है, पुरीषज के साथ, कफज के छः और रक्तज के सात। आपको बस ये याद करना है, बाकी अष्टांग हृदय और चरक मतानुसार मैं आपको याद करा दूंगा। सिर्फ आपको ये याद करना है कि सेवन सिक्स सेवन, ठीक है। अब एक बात सुननी है आपको, एक स्टोरी सुननी है कि सुश्रुत की कभी किसी के साथ बनती नहीं थी, ठीक है। तो सुश्रुत की कभी किसी के साथ बनती नहीं थी, ठीक है, सबसे लड़ाई रहती थी, ठीक है। तो एक स्टोरी है सिर्फ आपको सुननी है। अब यहाँ पर अष्टांग हृदय और चरक ने क्या बोला, इन दोनों इन दोनों की थी दोस्ती, अष्टांग हृदय और चरक की थी दोस्ती, लेकिन सुश्रुत के साथ इनका बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट, जो सुश्रुत बोलेंगे वो अष्टांग हृदय नहीं बोलेंगे या चरक भी नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भेद हम देखेंगे। सबसे पहले सुश्रुत ने ब्राह के नहीं बोले कि ब्राह नहीं होती, लेकिन अष्टांग हृदय ने बोला हाँ दो होते हैं, तो उन्होंने दो पुरीषज से ले लिए, ठीक है। तो इसके पास दो आ गए। अब पुरीषज के पास कितने बचे, जब दो ब्राह में डाल दिए इन्होंने, अब सात में से दो गए, कितने बचे, पांच, ठीक है। तो पुरीषज के पांच भेद आ गए। उसके बाद अब कफज और रक्तज भी इन्होंने बोला नहीं, अष्टांग हृदय और चरक ने बोला नहीं हम सुश्रुत के जैसा नहीं रखेंगे, तो हम अलग ही रखेंगे। तो उन्होंने एक्सचेंज कर लिया, रक्तज के छः बता दिए, ठीक है, और हमारे कफज के सात बता दिए। तो ये भी इन्होंने इंटरचेंज कर लिए, कफज वाले रक्तज में डाल दिए, रक्तज वाले कफज में डाल दिए। तो ये स्टोरी है, आपको ये याद रखनी है। और अष्टांग हृदय और चरक की तो दोस्ती थी, इन्होंने बोला कि हाँ अष्टांग हृदय, अब चरक ने बोला कि अष्टांग हृदय जितनी आप बोलेंगे उतनी ही मैं भी बोलूंगा। तो आप देखिए जो हमारी प्रॉपर जो नंबरिंग होती है वो हमारी ये है किसकी, कृमियों की, ब्राह दो, पुरीषज पाँच, कफज सात और रक्तज छः, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये स्टोरी से आप याद रखेंगे, ठीक है। इस स्टोरी को आप रिकॉल करेंगे और इससे याद रखेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो ये थी इसकी वर्गीकरण और भेद। अब चलते हैं हम आगे इनके नाम याद करते हैं, ठीक है। तो आप टोटल देखेंगे तो बीस बीस हमारी यहाँ पर बन गई। उसके बाद अब ये फ्लो चार्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना होता है। जितने ज़्यादा फ्लो चार्ट अपनी आंसर शीट में डालेंगे आपको नंबरिंग भी उस हिसाब से ज़्यादा मिलेंगी, ठीक है। तो दो टाइप के होते हैं, सहज और अविकारिक। उसके बाद जन्मोत्तर कालज और वैकारिक, ठीक है। जन्मोत्तर कालज दो प्रकार के होते हैं, ब्राह, और ब्राह को भी हम मलज भी बोलते हैं, आभ्यंतर। ब्राह आप सभी को पता है, ब्राह मतलब बाहर, और बाहर लोग कौन काम करते हैं, यूपी वाले। जो यूपी स्टेट के लोग होते हैं वो ज़्यादा हार्ड वर्किंग और फील्ड वर्क वाले ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो उससे हम यू से याद रखेंगे, ठीक है, यूका और पिपलिका दो होते हैं, ठीक है। आभ्यंतर में पाँच, सात और छः, ठीक है। तो ये आपको याद रखना होता है। उसके बाद अब हम इसकी निमोनिक देखने वाले हैं कि पुरीषज के पांच प्रकार हम कैसे याद रखें, कफज के कैसे याद रखें और रक्तज के कैसे याद रखें। तो आइए इसे एक simple mnemonic के साथ देखते हैं।
पुरीषज कृमि के पांच प्रकार। तो इस प्रकार से कुछ इसके निमोनिक है कि केक मेकर सौ लेकर शूली चढ़ा। एक केक बनाने वाला था, ठीक है, तो उसने सौ रुपये लिए और वो शूली चढ़ गया, ठीक है, तो केक मेकर सौ लेकर शूली चढ़ा। तो क्या निमोनिक से डिकोड करता है, केक से बन जाता है हमारा कके रुख, ठीक है, मेक से बन जाता है मके रुख, सौ से बन जाता है सौसुराद, और लेकर से बन जाता है ले लिह, और शूली से बन जाता है शशुलक, ठीक है। तो ये निमोनिक आपको याद करनी है। इस निमोनिक को डिकोड करके आप इसके पांच प्रकार याद कर सकते हैं। केक मेकर सौ लेकर शूली चढ़ा, केक कके रुख, मके रुख, सौसुराद, ले लिह और शशुलक, ठीक है। तो ये आपके पुरीषज के पांच प्रकार है, इन्हें आप इस निमोनिक से याद कर सकते हैं। जो सेकंड हमारी निमोनिक बनती है वो हमारी कफज कृमि के सात प्रकार। तो इस प्रकार से कुछ निमोनिक है कि सुगंधित पुष्प का अन्न उदर हृदय में महाचुबन करता है। जो सुगंधित पुष्प है उसका अन्न उदर और हृदय में महाचुबन करता है, मतलब जो सुगंधित पुष्प है उसका अन्न, जो अन्न खाकर जो उदर और हृदय में वो क्या करता है, महाचुबन करता है, ठीक है। तो आइए इसे डिकोड करते हैं। सौगंधित से बन जाता है हमारा सौगंधित, उसके बाद पुष्प से बन जाता है हमारा दर्भ पुष्प, फिर अन्न से बन जाता है हमारा अंतराद, उदर से बन जाता है हमारा उदराद, हृदय से बन जाता है हमारा हृदयचर, महा से बन जाता है हमारा महागुद, और चुभन से बन जाता है हमारा चूरू, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट निमोनिक है, ठीक है। कुछ इस प्रकार से है कि सौगंधित पुष्प का अन्न उदर और हृदय में महाचुभन करता है, सौगंधिक, उसके बाद आता है दर्भ पुष्प, फिर आता है हमारा अंतराद, उदराद, हृदयचर, महागुद और चूरू, ठीक है। तो ये निमोनिक से आप इसे याद कर सकते हैं। उसके बाद आता है रक्तज कृमि के छह प्रकार। तो रक्तज कृमि के छह प्रकार कुछ इस प्रकार से निमोनिक है कि जंतु ने सौरस केश और लोम लोम पर लगाया। कोई भी एक जंतु है उसने जो सौरस, ठीक है, कोई भी एक जंतु है उसने सौरस केश पे और लोम लोम पर लगाया। तो आइए इसे डिकोड करते हैं। जंतु से बन जाता है जंतु मात्र, सौरस से बन जाता है सौरस, केश से बन जाता है केशाद, ओ से बन जाता है उदुम्बर। आप अब मुझे बताइए कमेंट करके आप बता सकते हैं कि उदुम्बर, उदुम्बर और किसका भी पर्याय है। जिसका कमेंट अच्छा होगा उसका मैं पिन आउट वो कमेंट कर दूंगा। तो आपको बताना है कि उदुम्बर और किसका प्रकार है, ठीक है। तो यहाँ पर उदुम्बर बोला गया है, लोम से बोला गया है लोम द्वीप, और उसके बाद एक और लोम से बन-, बोला गया है लोमाद, ठीक है। तो ये आपको निमोनिक याद करनी है कि जंतु ने सौरस केश और लोम लोम पर लगाया, जंतु मात्र सौरस केशात उदुम्बर लोम द्वीप और लोमात, ठीक है। तो उदुम्बर आपको बताना है मुझे कमेंट करके कि उदुम्बर और किसका भी आपने भेद पढ़ा है, जिसका कमेंट अच्छा हुआ उसका मैं पिन आउट कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में आता है हमारा बाह्य कृमि के दो भेद। तो आप सभी को बाह्य कृमि मैंने पहले बताई ही है, बाह्य मतलब बाहर, और बाहर ज़्यादा कौन लोग काम करते हैं, यूपी स्टेट के, ठीक है। बहुत ही हार्ड वर्किंग होते हैं वहाँ के लोग और बहुत ही हार्ड वर्किंग और फील्ड वर्क ज़्यादा करता है तो यूपी, ठीक है। तो कौन कौन सा बन जाता है, यूका और पिपीलिका, ठीक है। तो ये थे इसके भेद और प्रकार। होप करता हूँ आपको ये निमोनिक से याद हो गया होगा। उसके बाद अब हम चलते हैं निदान की ओर। कृमि रोग के सामान्य निदान निम्न प्रकार से कहे गए। तो कुछ इस प्रकार से निदान है। निदान आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं आपको यही याद रखने हैं, ठीक है। ये सिर्फ इंपॉर्टेंट निदान थे तो मैंने यहाँ पर डाल दिए। अजीर्ण भोजी, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया कि मधुर और अम्ल पदार्थों का अति सेवन, व्यायाम नहीं करना, विरुद्ध अन्न सेवन, त्वक विकारों के से पीड़ित रोगी के संपर्क में रहना, और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्नान नहीं करना। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपको कृमि रोग नहीं अपना आप में करवाना है तो स्नान जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो स्नान जरूर करना है सबने। तो क्या क्या हो गया, अजीर्ण भोजी, भोजी मतलब अजीर्ण होने पर भी और भोजन खाना, मधुर और अम्ल पदार्थों का अति सेवन, व्यायाम नहीं करना, विरुद्ध आहार का सेवन करना, और त्वक विकार, जैसे पहले से स्किन डिजीज है, स्किन डिसऑर्डर है, आप उसके कॉन्टैक्ट में रहते हैं, और स्नान नहीं करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो स्नान ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अब हम चलते हैं संप्राप्ति की और। संप्राप्ति आप सभी को बताया संप्राप्ति कैसे लिखनी है। सबसे पहले आपको दोष, दूष्य, अधिष्ठान पता होना चाहिए। दोष इसमें कौन से होता है, कफ प्रधान त्रिदोषज, ठीक है। तो याद रखना है दोष जो हमारे कृमि रोग में दोष कौन से होता है, कफ प्रधान त्रिदोषज। उसके बाद जो दूष्य है पुरीष, रस और रक्त, अधिष्ठान पक्वाशय, महास्रोतस और शरीर, ठीक है। तो ये इसके कुछ दोष दूष्य अधिष्ठान हो गए। संप्राप्ति इस प्रकार से है कि निदानों के सेवन करने से कृमियों की उत्पत्ति होती है, वो पूरे शरीर में परिभ्रमण मतलब घूमती है और कृमि रोग की उत्पत्ति करती है, ठीक है। कृमि रोग को उत्पन्न करती है, निदानों के सेवन से कृमि उत्पन्न हो जाती है, वो पूरे शरीर में भ्रमण करती है और कृमि रोग की उत्पत्ति हो जाती है। तो ये थी इसकी संप्राप्ति। अब हम चलते हैं लक्षण और स्वरूप की ओर। पुरीषज कृमि के लक्षण और स्वरूप, तो आइए देखते हैं। क्या बोला गया है कि यह कृमि, पुरीषज की बात कर रहे हैं कि यह कृमि पक्वाशय से नीचे गुद मार्ग की ओर तथा ऊपर आमाशय की ओर संचरित होती है। तो क्या बोला गया है कि जो ये कृमि है ये पक्वाशय से नीचे गुदमार्ग की ओर तथा ऊपर आमाशय की ओर संचरित होती है। अब इसके लक्षण, अब देखिएगा लक्षण आपको रटना नहीं है, लक्षण समझना है कि पक्वाशय से रिलेट करके आपको इसके लक्षण लिखने हैं। अतिसार हो गया, अतिद्रव मल प्रवृत्ति हो गया और गुदा में कंडू आदि, ये इसके लक्षण हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो आपको सिर्फ पक्वाशय को रिलेट करना है, पक्वाशय से कोरिलेट करके आप इसके लक्षण लिखेंगे। उसके बाद कफज कृमि, क्या बोला गया है कि कफज कृमि का स्थान आमाशय है। एंट्रेंस एग्जाम का ये क्वेश्चन है कि कफज कृमि का स्थान पूछा जाता है कि कफज कृमि का स्थान कौन सा होता है, तो आपको वहां याद होना चाहिए कि कफज कृमि का स्थान आमाशय होता है। अब आप इसके लक्षण कैसे लिखेंगे, आमाशय से कोरिलेट करके, ठीक है। तो आमाशय से कोरिलेट करके, आमाशय से कोरिलेट करके इसके लक्षण लिखेंगे। अविपाक, जिम्बा होगी, ज्वर, छदरी आदि, ये सब इसके कफज कृमि के लक्षण होते हैं। उसके बाद रक्तज कृमि, रक्तज कृमि का स्थान कहाँ होता है कि रक्तज कृमियां रक्तवाही सिराओं में होती है। कहाँ होती है ये? रक्तवाही सिराओं में होती है। अब इसके लक्षण आप कैसे लिखेंगे? ठीक है, रक्त से रिलेट करके इसके लक्षण आप लिखेंगे कि कंडू, सुई चुभने जैसी पीड़ा, बाल का झड़ना आदि, ये सब हमारे रक्तज कृमि के लक्षण होते हैं। ठीक है, तो पुरुषज में कैसे कोरिलेट करके लिखेंगे आप इसके लक्षण? पक्वाशय को कोरिलेट करके, कफज में आमाशय को कोरिलेट करके इसके लक्षण लिखेंगे, रक्तज में रक्त को कोरिलेट करके आप इसके लक्षण लिखेंगे। ठीक है, तो समझ के पढ़िएगा, हमेशा आपको याद रहेगा। उसके बाद एट लास्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हम चिकित्सा पे चलते हैं। तो आचार्य चरक ने क्रीमिया कृमि चिकित्सा के तीन प्रमुख सिद्धांत वर्णित किए गए हैं। अब इसकी चिकित्सा किसने करनी है? कृमि की चिकित्सा आपने करनी है। आप फ्यूचर डॉक्टर हैं, आप डॉक्टर बनने वाले हैं, तो इसकी चिकित्सा भी आपने ही करनी है। हाँ हाँ, आप ही करेंगे इसकी चिकित्सा। ठीक है, तो आपने को हम कोरिलेट करते हैं, अ से बन जाता है हमारा अपकर्षण, ठीक है, उसके बाद हमारा प से बन जाता है हमारा प्रकृति विघात और न से बन जाता है हमारा निदान परिवर्जन। ठीक है, तो कृमि की चिकित्सा किसने करनी है? आपने करनी है। अ से बन जाता है हमारा अपकर्षण, प से बन जाता है हमारा प्रकृति विघात और न से बन जाता है हमारा निदान परिवर्जन। तो देखते हैं क्या होता है अपकर्षण, क्या होता है प्रकृति विघात और क्या होता है निदान परिवर्जन। अपकर्षण का मतलब क्या बोला गया है? अपकर्षण से तात्पर्य खींचकर बाहर निकालना, इसमें कृमियों को यंत्रों से या हाथ से पकड़कर बाहर निकालने का विधान है। तो अपकर्षण का मतलब क्या होता है? अपकर्षण का मतलब होता है खींचकर बाहर निकालना। ठीक है, इसमें यंत्रों से या हाथ से पकड़कर कृमियों को बाहर निकालने का विधान बताया गया है। तो अपकर्षण का मतलब ये होता है। उसके बाद आता है सेकंड जो हमारी चिकित्सा है वो है हमारी प्रकृति विघात। तो प्रकृति विघात क्या होता है कि कृमियों की प्रकृति का नाश करना प्रकृति विघात है। जो उसकी फेवरेबल कंडीशन है कृमियों की, उसको डिस्ट्रॉय करना। ठीक है, तो प्रकृति विघात मतलब जो कृमियों की प्रकृति का नाश करना ही प्रकृति विघात है। इसमें कृमियों की प्रकृति के विरुद्ध कटु, तिक्त, कषाय, क्षार एवं उष्ण द्रव्यों का प्रयोग कराकर कृमियों को नष्ट किया जाता है। ठीक है, तो प्रकृति विघात मतलब जो कृमियों की प्रकृति है उसका नाश करना। ठीक है, उसके बाद निदान परिवर्जन, आप सभी को पता है कि कृमि रोग के विभिन्न निदानों का परित्याग करना ही निदान परिवर्जन है। तो ये इसकी चिकित्सा किसने करी? आपने करी। ठीक है, तो अ से बन जाता है अपकर्षण, पी से बन जाता है प्रकृति विघात और न से निदान परिवर्जन। उसके बाद औषधीय योग, इस कृमि के औषधीय योग, तो कृमि के योग हम लिख रहे हैं तो कृमि को कोरिलेट करके ही हम उसके औषधीय योग लिखेंगे। सबसे पहला आता है यहाँ पर कृमि मुदगर रस। ठीक है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है कृमि हर रस, फिर आता है कृमि घन रस, फिर आता है कृमि घाटनी गुट्टी का, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कृमि घाटनी गुट्टी का। उसके बाद लाक्षादि वटी और संजीवनी वटी। ठीक है, तो ये कुछ औषधीय योग थे कृमि के जो आप अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही था। होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जो मैंने निमोनिक बताई है आप उसे एक दो बार रिवाइज करेंगे, एक दो बार पढ़ेंगे, अपनी नोटबुक में राइट डाउन करेंगे, आपको ईजिली याद हो जाएगा। So thanks for watching, keep supporting, thank you.